नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक है Mucaine जेल। Mucaine जेल एक शुगर फ्री सस्पेंशन है जिसका इस्तेमाल पेट में असहनीय दर्द होने पर किया जाता है। जब अन्य कोई मेडिसिन काम नहीं कर पाता है, चाहे वो एंटासिड सिरप हो, कैप्सूल हो या फिर इंजेक्शन हो, जब कोई अन्य दवाई काम नहीं कर पाता है तब Mucaine जेल काम करता है। Mucaine जेल क्यों काम करता है ऐसा, और ये आ, किस प्रकार से लेना चाहिए, कितनी मात्रा में लेना चाहिए, आ, इसको लेने से क्या कोई नुकसान भी हो सकता है, तो सारी बातें मैं आज आपको बताने वाला हूँ, बहुत ही संक्षेप में, आसान भाषा में और हिंदी में समझाने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों जो Mucaine Gel Syrup है ये भारत में किसी भी मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाता है और ये एक बहुत ही लाभदायक सिरप है। जब किसी भी वजह से आपके पेट में बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो रहा है, आपका स्टोमक में एसिड का सिक्रेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से आपके स्टोमक में, इंटेस्टाइन में या फिर आहार नाल में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, जलन होता है, उस कंडीशन में आप क्या करते हैं, सबसे पहले फेमोटिडिन, रेनिटिडिन लेते हैं, नहीं होता है तो फिर ओमिप्राजल, पेंटाप्राजल, रैबिप्राजल आदि लेते हैं, काम नहीं होता है। कोई एंटासिड सिरप है जैसे कि जेलुसिल एम पी एस है या फिर आ, और इस प्रकार की कोई भी एंटी, एंटासिड सिरप लेते हैं, लेकिन फिर भी आपको कोई आराम नहीं होता है। फिर आप डॉक्टर के पास जाते हैं और जाके डॉक्टर आपको इंजेक्शन लगाते हैं। इंजेक्शन लगाते ही तुरंत आपका जो दर्द है, जलन है, वो कम हो जाता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इंजेक्शन लगाने के बाद भी जो जलन है वो कम नहीं हो रहा है, पेशेंट तड़प रहा है दर्द की वजह से, तो उस समय आपको क्या करना चाहिए, तो उस समय आपको Mucaine जेल सस्पेंशन का इस्तेमाल करना चाहिए। ये pregnant ladies, breast feeding mother, बच्चे, बूढ़े, चाहे वो किसी भी क्रॉनिक बीमारी से जूझ रहे हो या फिर शुगर हो उनको, डायबिटीज़ हो, तो ये सारे लोग इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिरप है। इसका मात्र दो ढक्कन लेने से ही जो जलन है तुरंत ही कम हो जाता है। तो ये सिरप इतना फ़ायदा क्यों करता है, इसके अंदर कौन सी मेडिसिन है? देखिए, ये तीन दवाओं का एक कॉम्बिनेशन है। इसके प्रति पाँच एम एल में पाया जाता है oxetacaine ten M G, aluminium hydroxide point two nine one gram प्रति पाँच एम एल और milk of magnesia point nine eight M G प्रति पाँच एम एल। सबसे पहले बात करते हैं ऑक्सीटाकेन की। ऑक्सीटाकेन दोस्तों ये एक प्रकार का लोकल एनेस्थेटिक है। स्टोमाक में या आंत में या आहार नाल में कहीं पे इन्फेक्शन है, घाव है, तो उस समय अतिरिक्त एसिड का सिक्रेशन होने की वजह से उसमें बहुत ज़्यादा जलन होता है। तो उस समय ऑक्सीटाकेन लेने से उस पार्टिकुलर एरिया को जो कि इन्फेक्टेड है उसको सुन करने का काम करता है। साथ साथ जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है ये एक प्रकार का एंटासिड है और इसका काम होता है अतिरिक्त एसिड का सिक्रेशन को कम करना या फिर जो एसिड का सिक्रेशन हो रहा है अतिरिक्त तो उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब करना। इसके साथ साथ जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है इसका क्या काम होता है दोस्तों? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ये एक प्रकार का सेलाइन लैक्सेटिव है और इसका काम होता है जो हमारा मल है उसको सॉफ्ट बनाना, उसमें पानी की धारण क्षमता को बढ़ाना। जब आ, मल में पानी की धारण क्षमता कम हो जाता है तो लैट्रिन सख्त हो जाता है, कठिनाई से लैट्रिन आती है, तो उस समय मिल्क ऑफ मैग्नीशिया को लेने से मल त्यागने में आसानी होती है। यानी कि जो म्यूकेन जेल सस्पेंशन है इसके अंदर तीनों दवाओं का जो कॉम्बिनेशन है वो होने की वजह से स्टोमाक में या पेट में अतिरिक्त एसिड का जो सिक्रेशन है वो नहीं होने देता है और एसिड का जो सिक्रेशन होता है उसको पेट से नियमित रूप से बाहर निकलता रहता है और जिसकी वजह से पेशेंट को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती है। जब आपको गैस्ट्रिक हो जाता है, अल्सर हो जाता है, स्टोमाक में घाव हो गया है, तो घाव तो देखिए एकदम से ठीक नहीं होगा, वो होने में आ, सही होने में टाइम लगेगा, लेकिन आपको आराम के लिए आ, जो म्यूकेन जेल है उसको बार-बार लेना पड़ सकता है। इसको लेने का सही तरीका क्या है दोस्तों? अगर म्यूकेन जेल की डोज की बात करें तो वयस्क व्यक्ति को आ, 10 एम एल दवाई सुबह शाम दो टाइम या सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम दिया जा सकता है। बीमारी की तीव्रता अधिक होने पर 15 से 20 एम एल तक दिया जा सकता है एक बार में। मान लीजिए आपका 15-20 एम एल देने के बाद में आपका दर्द ठीक हो गया है तो अगला डोज आप 10 एम एल ही दीजिए। 10 एम एल से कंट्रोल हो रहा है तो अच्छी बात है, और एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा है, कंट्रोल नहीं हो रहा है, आराम नहीं मिल रहा है, तो आप पंद्रह से बीस एम एल तक भी दे सकते हो, यानी कि दस एम एल और आप ऐड कर सकते हो। एक बार लेने के बाद में अगर दोबारा आपको लेने की आवश्यकता नहीं हो रही है तो आप ना भी ले सकते हैं, या फिर बीच-बीच में आप ले सकते हैं, या सुबह शाम दो टाइम आप ले सकते हो। ज़रूरत होने पर कि आपको सुबह दोपहर शाम के अलावा भी आपको किसी भी टाइम ज़रूरत पड़ रही है, मान लीजिए हर दो-दो घंटे के बाद आपको ज़रूरत पड़ रही है, बीमारी की तीव्रता बहुत ज़्यादा है, तो आप उस समय भी ले सकते हो, या फिर जब भी ज़रूरत हो आपको तब आप ले सकते हो। धीरे-धीरे इसकी मात्रा को आप कम कर सकते हो, या जब इन्फेक्शन सही होगा, एसिड का सिक्रेशन कम होने लगेगा तो दर्द भी अपने आप कम हो जाएगा, जलन भी अपने आप कम हो जाएगा। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। जब आप इसके ज़्यादा मात्रा में लोगे तो आपको आ, आ, दस्त हो सकता है, पतले लैट्रिन आ सकते हैं, पेशाब ज़्यादा आ सकता है, पेट में मरोड़ भी हो सकता है। तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स हो सकता है। बाकी आ, इससे कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। बहुत अच्छा सिरप है और ख़ास बात यह है कि ये सभी उम्र के लोग ले सकते हैं। आ, जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है और जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स है वो भी ले सकती है, और किसी को क्रॉनिक बीमारी है या फिर कोई शुगर का पेशेंट है तो वो भी इसको ले सकते हैं। बहुत छोटे बच्चे इसको ना ले, आ, जो बड़े बच्चे हैं वो भी आ, इसी अनुसार ही उसका डोज रहेगा। अगर आपको बीमारी की तीव्रता ज़्यादा है तो आप घटा बढ़ा करके आप दवाई ले सकते हो। तो म्यूकेन जेल जो कि एक प्रकार का एंटासिड सिरप है और जिसका इस्तेमाल करने से गैस एसिडिटी ख़त्म होती है, कॉन्स्टिपेशन भी ठीक रहता है, आ, मल त्यागने में आपको कठिनाई नहीं होती है, और अगर आप बहुत ज़्यादा तकलीफ़ की स्थिति में है तो उस समय आपको ये तुरंत राहत देता है। आपके स्टोमक में जो भी जलन है उसको एकदम से जादू की तरह जैसे सुन्न कर देता है, उसी प्रकार से ये आपको फ़ायदा करता है। तो इसके बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी आपको दी है, बहुत ही सरल भाषा में आपको समझाने की कोशिश की है। आपको आशा करता हूँ कि अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा है हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में, और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।